हेलो दोस्तो, वेलकम टू माई यूटूब चनल, वीडियो को पूरी तरह देखने हैं अच्छा लगे तुमाँ लाइक, सेरे और सब्सक्राइब करना दोस्तो आज समा बात करेंगे PNB ATM कार्ड एपलाई फर्म को कैस से फिलब करें दोस्तो अगर आप PNB उजर है और पहली बार ATM कार्ड को ले रहे हैं तो आप ब्रांस से लेना होगा क्योंकि पहला ATM कार्ड को उनलाइन अपलाई नहीं कर सकते देन एक बार ATM कार्ड आ गया तो PNB मोबाइल बेंकिंग और इंटरनेट बेंकिंग में रेजिस्टर करके कभी भी दूसरा ATM कार्ड को उनलाइन अपलाई कर सकते हैं क्योंकि मोबाइल बेंकिंग और इंटरनेट बेंकिंग में रेजिस्टर करने के लिए PNB का ATM कार्ड चाहिए दोस्तो ब्रांस में ATM कार्ड अपलाई करने के लिए एक ATM apply form को fill up करना पड़ता है तो चलिए जानते इस form को case से fill up करे दोस्तों यह रहा PNB का ATM apply form इस form को हमें fill up करना है पहले यहां पर B.O. लिखा यानि branch office आपका PNB branch जहां पर है उस branch का name यहां पर लिखिए दे नीचे date को दीजे अब जो date में bank में apply करेंगे उस date को दीजे उसके बाद side पे account holder का एक photo लगा दीजे अगर joint account है तो दोनो account holder का photo लगा यह उसके बाद ATM और debit card का type यहां पर classic platinum मित्रा जैसे debit card है आपको जो debit card और ATM card लेना है उसके side box पर टिक कर दीजे दोस्तो आजकल maximum logo को PNB का classic debit card ही मिल रहा है उसके बाद यहां पे account holder का name capital letter में लिखिए दें joint account में second account holder का name लिखना है अगर joint account नहीं है तो इस option को छोड़ दीजे उसके बाद फिर से यहां पे account holder का name capital letter में लिखिए उसके बाद तीन number पे आईए यहां पे type of card है type of card में आपको दो option मिलेगा एक है personalized दूसरा है non-personalized तोस्तो परस्नलाइज मिन्स आपके जो debit card में आपका name print होगा यह non-personalized मिन्स आपके card में आपका name print नहीं होगा तो इन दोनों में से एक option को चूझ कीजिए उसके बाद चान number पे mobile number और email id देना है mobile number और email id को फिल कर दिजिए यहां पे mobile number देना mandatory है लेकिन email id अफ्सनल है email id नहीं देंगे तो भी चलेगा उसके बाद नीचे 5 number पे type of account and account number को फिल अप करना है यहां पे main account में saving account है तो SF लिखिए and current account है तो CA लिखिए then side में आपका जो account का 16 digit का account number दिजिए then बाकी कुछ फिल अप यहां पे नहीं करना है यहां पे सब फिल अप हो गया है last में आपको only यहां पे signature करना है दोस्तो एक individual account में इतना ही आपको फिल अप करना है दोस्तो यह आप PNB ATM firm apply करना का पूरा प्रोस्वर आप इस अफ्लाइन में आप इस तरह बैंक में जाके ATM card को apply कर सकते हैं लेकिन आप PNB Mobile Banking और Internet Banking के जरिये भी online पे इससे apply कर सकते हो online में PNB ATM card को कैसे apply करते हैं इसका link डिस्क्रिशन पर है आप जाके detail में से देख सते हैं तो दोस्तो यह वीडियो कैसा लगा अपनी comment पर बताईए अच्छा लगे तुम्हां like, share and subscribe करना thank you for watching